हेलो। हाँ भाई, तो लास्ट क्लास में हम क्या देख रहे थे? स्प्रिंग के बारे में हमने देखा था। स्प्रिंग का फोर्स हो जाता है के एक्स, उसके ऊपर कुछ क्वेश्चंस किए थे। याद आपको क्या रखना था? जैसे ही आप स्प्रिंग या स्ट्रिंग को कट करते हो उसके अंदर टेंशन क्या हो जाता है? जीरो। स्ट्रिंग अपने अंदर के टेंशन को इंस्टेंटेनियसली बदल सकती है, लेकिन स्प्रिंग अपने अंदर के टेंशन को इंस्टेंटेनियसली नहीं चेंज कर सकती। इसलिए एफबीडी के अंदर अगर आपने स्प्रिंग या स्ट्रिंग को कट किया है तो आपको उसका फोर्स ड्रॉ करने की जरूरत नहीं पड़ती। लेकिन अगर आपने स्प्रिंग बनाई है एफबीडी के अंदर और उसे कट नहीं किया गया है और किसी और पार्ट ऑफ द सिस्टम को कट किया गया है, तो उस स्प्रिंग का जो स्प्रिंग फोर्स है या टेंशन है वो अनचेंज रहता है। इसके ऊपर हमने क्वेश्चन कर लिए थे। क्या है, क्लियर है सभी को? चलो तो कुछ सिंपल क्वेश्चन और देख लेते हैं। जैसे एक क्वेश्चन है, एक कार्ट है हमारे पास, उसमें दो स्प्रिंग बंधी हुई हैं एक ब्लॉक से। आप कार्ट को आगे एक्सेलरेट कराने लग जाते हो 5 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से, तो हमें बताना है displacement of block A at equilibrium क्या होगा, यानी जब तक इक्विलिब्रियम आएगा कितना डिस्प्लेस होगा हमारा ब्लॉक। बताओ जरा।
चलो भाई देख लेते हैं, आंसर तो सभी का आ जाना चाहिए, पता नहीं क्या टाइम पास हो रहा है, ठीक है। तो ये आपकी कार्ट है। पहली बात तो जब भी दो स्प्रिंग हो तो आप एक स्प्रिंग से उसे रिप्लेस कर सकते हो। आप राइट में इक्विवेलेंट स्प्रिंग बना सकते हो या लेफ्ट में बना सकते हो। मैं लेफ्ट में बना देता हूँ। इस तरह से हमारा ब्लॉक रहेगा टेन के जी का और एक स्प्रिंग कांस्टेंट के इक्विवेलेंट यहाँ पे आ जाएगा स्प्रिंग का। अब के इक्विवेलेंट की वैल्यू कितनी होगी अगर मुझसे ये पूछा जाए, तो के इक्विवेलेंट आप देख सकते हो के और टू के। अगर मैं स्लाइटली इसे एक्स से डिस्प्लेस करता हूँ लेफ्ट में तो इसमें कंप्रेशन आएगा एक्स, इसमें एक्सटेंशन आएगा एक्स। जब भी कंप्रेशन और एक्सटेंशन इक्वल हो तो स्प्रिंग्स होती हैं पैरेलल कॉम्बिनेशन में, यानी के इक्विवेलेंट हो जाएगा के प्लस टू के, यानी कि थ्री के, और के की वैल्यू मैं पुट कर दूं तो थ्री हंड्रेड न्यूटन पर मीटर। अब हम भी क्या करते हैं, कार्ट में बैठ जाते हैं, क्योंकि हमें सिर्फ ये पता करना है कि भाई ब्लॉक डिस्प्लेस कितना हुआ है। अब क्योंकि कार्ट राइट में एक्सेलरेट हो रही है और मैं कार्ट के रिस्पेक्ट में देख रहा हूं, तो मुझे एफबीडी बनाते समय एक स्यूडो फोर्स लगाना पड़ेगा एक्सेलरेशन के डायरेक्शन के ऑपोजिट डायरेक्शन में। मास इंटू एक्सेलरेशन फाइव इंटू टेन यानी कि पचास न्यूटन का फोर्स यहाँ पे लगेगा। स्प्रिंग में कंप्रेशन आ गया है एक्स, तो स्प्रिंग जो है धकेलेगी बाहर की तरफ। स्प्रिंग अगर पुश करती है बाहर की तरफ तो के एक्स फोर्स आएगा इस तरफ। सिंपली मैं लिख दूंगा कि फिफ्टी ये इक्वल हो जाना चाहिए थ्री हंड्रेड इंटू एक्स, या एक्स की वैल्यू मुझे मिल जाएगी वन बाय सिक्स मीटर। क्या किसी को कोई डाउट है क्वेश्चन में? बोलो भाई, कोई डाउट किसी को? चलो अगर क्लियर है तो अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। याद रखो बस स्प्रिंग फोर्स आपका के एक्स है, ठीक है। तो यहाँ पे ए है हमारे पास, यहाँ पे बी है हमारे पास। ये मान लो कि आपका टू के जी का है और ये मान लो कि आपका थ्री के जी का है। स्प्रिंग कांस्टेंट आपको दिया गया है हंड्रेड न्यूटन पर मीटर। तो आपको बताना है acceleration of blocks, acceleration of blocks पहला क्वेश्चन ये है, और दूसरा है extension in spring, extension in spring. बताओ भाई। दक्ष तुम पूछ रहे हो हम लोग जेईई मेन का पेपर डिस्कस करेंगे क्या? बिल्कुल नहीं करेंगे मेरे भाई, जेईई मेन का पेपर आप कहाँ से कर पाओगे? एक चैप्टर तो पढ़ा है आपने, क्या डिस्कस करेंगे उसमें?
डिस्कस करने के लिए कुछ तो पढ़ा हुआ होना चाहिए ना, एटलीस्ट आधी इलेवन तो पढ़ी हो हमने, कुछ नहीं पढ़ा अभी तो। अभी आप फोकस करो जिस चीजों पे मैं जो करा रहा हूँ उसके ऊपर ध्यान दो, आप मॉड्यूल पे फोकस करो, मॉड्यूल सॉल्व करो जितना कर सकते हो। अरे नहीं, तुम्हारा डाउट सही था यार, पर अभी हमने पढ़ा नहीं है ना, इसलिए हम नहीं कर पा रहे। अरे भाई फटाफट आंसर दो, इतना टाइम क्यों लग रहा है? ए एक्सेलरेशन मान लो, स्ट्रिंग में टेंशन टी मान लो, फटाफट कर दो यार, टाइम नहीं लगना चाहिए। इसका आंसर तो देख के बता सकते हैं, कुछ करना ही नहीं है।
चलो देख लो, आप नहीं कर पा रहे हो तो देख सकते हो, बड़ा ही आसान था। मान लेते हैं नीचे जाएगा ए से, तो ये ऊपर जाएगा ए से, नीचे एम जी लग रहा है थर्टी, नीचे एम जी लग रहा है ट्वेंटी। इक्वेशन लिखें, थर्टी माइनस टी ये होना चाहिए थ्री ए, टी माइनस ट्वेंटी ये होना चाहिए टू ए, दोनों को जोड़ दो, टेन ये होना चाहिए five A, acceleration two metre पर सेकेंड स्क्वायर। अरे इससे हलवा क्या होगा, acceleration two metre पर सेकेंड स्क्वायर रख दो यहाँ पे, टेंशन मिल जाएगा। टेंशन हो गया ट्वेंटी प्लस टू ए यानी कि ट्वेंटी फोर न्यूटन। अरे समझ आया, टेंशन आ गया ट्वेंटी फोर न्यूटन। अब ये क्वेश्चन हमने किया था, आप ऐसा सोचो ये स्प्रिंग है, यहाँ पे लग रहा है ट्वेंटी फोर न्यूटन का फोर्स, यहाँ पे लग रहा है ट्वेंटी फोर न्यूटन का फोर्स, किसी एक पॉइंट को इक्विलिब्रियम में मान लो, इस पॉइंट को देखो नेट फोर्स जीरो होना चाहिए, यहाँ पे लग गया के एक्स, सिमिलरली यहाँ पे लग जाएगा के एक्स, किसी भी एक साइड को नेट फोर्स जीरो कर दें, ट्वेंटी फोर ये होना चाहिए के एक्स, एक्स हमें मिल गया twenty four by hundred metre, यानी ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर आपका आंसर हो जाना चाहिए। अरे भाई बात समझ आई क्या? जो भी टेंशन आ रहा है स्प्रिंग के अंदर उसे के एक्स की इक्वल करना था, था ही क्या इसमें? क्लियर है? तो स्प्रिंग के बारे में क्या आप बातें समझ गए हो? स्प्रिंग के बारे में मेनली इंपॉर्टेंट चीजें जो होंगी ना वो हम पढ़ेंगे वर्क पावर एनर्जी नाम के चैप्टर में। यहाँ सिर्फ स्प्रिंग का एक इंट्रोडक्शन मुझे लेना होता है कि स्प्रिंग की किसी भी साइड पर अगर आपने टेंशन निकाल लिया उसे इक्वल कर दो के एक्स के। स्प्रिंग का फोर्स हमेशा इक्वल होता है के एक्स के। स्प्रिंग हमेशा फोर्स लगा रही होती है अपनी नेचुरल लेंथ को मेंटेन करने की डायरेक्शन में। समझ आ रही है क्या बात? स्प्रिंग में इंस्टेंटेनियसली टेंशन चेंज नहीं हो सकता, स्प्रिंग को कट करते ही उसके अंदर का टेंशन जीरो हो जाता है। क्या ये सभी को क्लियर है? स्प्रिंग स्प्रिंग जो हमने किया है questions, series parallel combination clear है, ठीक है ना? चलो भाई बहुत बढ़िया बात है अगर क्लियर है तो। क्या सभी को स्यूडो फोर्स क्लियर है? स्यूडो फोर्स किस तरह से निकाला जाता है? ठीक है भाई, तो क्या फ्रिक्शन को इंट्रोड्यूस कर दूं मैं? बताओ क्या फ्रिक्शन शुरू किया जाए? क्योंकि फ्रिक्शन में भी ये सारी चीजें आएँगी, सब कुछ जो अभी तक पढ़ा है वो सब कुछ पढ़ना है पर फ्रिक्शन के साथ, है ना। एक चीज और बढ़ जाएगी हमारे पास, फ्रिक्शन। चलो तो वैसे तो ये चैप्टर आसान है, ठीक है ना। ऑब्वियसली मॉड्यूल में क्वेश्चन होंगे फ्रिक्शन के साथ, क्योंकि सिर्फ एनएलएम के क्वेश्चन एग्जाम्स में नहीं पूछे जाते, क्योंकि फ्रिक्शन ही है जो थोड़ा सा आपको कंफ्यूज करेगा, ठीक है ना। कोई बोल रहा है एक बार स्यूडो फोर्स समझा दीजिए, बेटा स्यूडो फोर्स समझा दें तो पूरा एक लेक्चर लग जाएगा फिर से। आप पुराना लेक्चर देख लो एक बार, है ना, पूरा वापस समझाऊँगा तो, तो दिक्कत होगी। स्यूडो फोर्स कुछ नहीं है बेटा, बस अगर आप किसी फ्रेम में बैठे हो, बिना स्यूडो फोर्स के भी सारे क्वेश्चन हो जाते हैं, पर आप अगर किसी फ्रेम में बैठे हो जो एक्सिलरेटेड है, तो जिसको भी आप एफबीडी बना रहे हो ना, उसके ऊपर एक फोर्स लगा दो, mass into acceleration of frame, बस फ्रेम की एक्सेलरेशन के डायरेक्शन के ऑपोजिट। अभी करेंगे, फिर से आएगा, फ्रिक्शन में भी आएगा और फ्रिक्शन में और ज्यादा कॉम्प्लेक्स आएगा, ठीक है ना, तो तब क्लियर हो जाएगा। स्टार्ट कर देते हैं फ्रिक्शन। अब फ्रिक्शनल फोर्स किसे बोला जाता है? सबसे पहली चीज, फ्रिक्शनल फोर्स किसे बोला जाता है, कोई मुझे बता सकता है क्या? बताओ। सबसे पहली चीज, फ्रिक्शनल फोर्स होता है, हमेशा रेजिस्टिंग फोर्स बोलना गलत होगा। फ्रिक्शनल फोर्स जनरली अगर मैं बोलूं तो एक कॉन्टैक्ट फोर्स है, कॉन्टैक्ट फोर्स है, ठीक है ना, which occurs as a result, as a result of interaction, interaction between the contact surfaces, the contact surfaces. यानी पहली चीज तो क्या हो गई, ये एक कॉन्टैक्ट फोर्स है। अगर ये कॉन्टैक्ट फोर्स है तो इसके लिए दो ऑब्जेक्ट्स होना जरूरी है, दोनों का आपस में कॉन्टैक्ट होना जरूरी है, तभी ये फोर्स एक्ट कर सकता है। और ये क्यों एक्ट करता है? तो ये एक्ट करता है due to interaction between two surfaces. अब होता क्या है फ्रिक्शन? तो अभी तक हमने ये पढ़ा था, देखो जरा एनएलएम में आपने अभी तक जो पढ़ा है उस हिसाब से अगर ये एम मास का एक ब्लॉक है, ठीक है ना, अगर हमने जो अभी तक सिर्फ एनएलएम पढ़ा है और सरफेस जो है हमारा स्मूथ है, उस हिसाब से अगर मैं आपसे बोलूं कि कितना मिनिमम फोर्स चाहिए होगा इस पत्थर को चलाने के लिए, तो आपका आंसर क्या होगा? अगर मैं आपसे पूछूँ कि कितना मिनिमम फोर्स चाहिए ताकि ये ब्लॉक चलने लग जाए, तो आपका आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर आता है कि आप कुछ भी फोर्स लगा दो, आप कितना भी छोटा फोर्स लगा दो, आप 0.1 करोड़ 0 और 1 उतना छोटा फोर्स लगाओगे तब भी ब्लॉक चलने लग जाएगा, तब भी ब्लॉक एक्सेलरेट होगा। क्यों? क्योंकि जब मैं इसका, इस ब्लॉक का फ्री बॉडी डायग्राम बनाऊँगा तो एक्स डायरेक्शन में सिर्फ एक फोर्स लगेगा एफ, और एफ में चाहे जितना छोटा कर दूं रहेगा तो ना। अगर एफ है, एफ जीरो नहीं है, if F is slightly greater than zero तो भी एक्स डायरेक्शन में तो सिर्फ एफबीडी में एक ही फोर्स आएगा एफ, तो ब्लॉक तो मूव कर ही जाएगा, चाहे कुछ हो जाए। आप कितना भी छोटा फोर्स लगा लो, ब्लॉक को मूव करना ही करना है। लेकिन असली जिंदगी में ऐसा नहीं होता। हम सभी ने अपनी असली लाइफ में देखा है, अगर आपके सामने एक पानी की बोतल रखी हो, किताब रखी हो, कुछ भी रखा है इस समय पे, आप अपनी उंगली से उसे पुश करने की कोशिश करो तो क्या जस्ट उसको टच करते ही वो चीज मूव करने लग जाती है? नहीं। आप देखोगे कि जस्ट टच करते ही वो चीज मूव नहीं करती है। आप ये कहोगे कि टच किया है हमने, फोर्स थोड़ी लगाया, पर आपने टच किया है नहीं, आपने कुछ ना कुछ फोर्स तो लगा ही दिया है, एक मिनिमम फोर्स आपने लगा ही दिया, लेकिन वो ब्लॉक मूव नहीं करेगा। वो मूव क्यों नहीं करेगा? तो उसका रीजन हम बता देते हैं क्या, फ्रिक्शन। हम कह देते हैं कि रियल लाइफ में स्मूथ सरफेस हो पाना पॉसिबल नहीं है, यानी किसी भी ऑब्जेक्ट को अगर आप रेस्ट से मोशन में लेके जाना चाहते हो तो आपको कुछ ना कुछ अमाउंट में मिनिमम फोर्स लगाना ही पड़ेगा, और ये जो मिनिमम फोर्स होगा ये ओवरकम करता है किसे, फ्रिक्शन को। तो अगर मैं बात करूं कॉज ऑफ फ्रिक्शन की, कि आखिरकार ये लग क्यों रहा है, ये फ्रिक्शन हमें महसूस क्यों हो रहा है, तो उसके ऊपर दो थ्योरीज हैं, ठीक है। हमें ज्यादा डिटेल में उसके ऊपर नहीं जाना है कि कौन सी थ्योरी क्या है। पहली चीज तो आपको बोल दी जाती है कि नो सरफेस, ठीक है ना, बेसिकली मैं कह सकता हूं uneven contact surface, uneven contact surface. मैं बहुत ही शॉर्ट में आपको बता रहा हूं, पूरी बात का जिस्ट जो है वो ये है कि अगर आपने एक ब्लॉक रखा है ग्राउंड के ऊपर, तो ऑल्दो उसे हम ड्रॉ ऐसे करते हैं, पर अगर आप जूम करके देखो तो कोई भी ऑब्जेक्ट कंप्लीटली स्मूथ तो होती नहीं है, ठीक है ना, ऊबड़ खाबड़ होती है हर सरफेस। और जिस ग्राउंड के ऊपर मैं रख रहा हूं वो भी कैसा है, वो भी अनइवन होगा, क्योंकि स्मूथ सरफेस तो दुनिया में पॉसिबल नहीं है। तो ऐसा होने से क्या होता है कि दोनों ऑब्जेक्ट्स के कॉन्टैक्ट सरफेस पे इनके ग्रूव्स जो हैं वो इंटरलॉक हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं भाई, इंटरलॉक हो जाते हैं। और इंटरलॉक होने की वजह से अब आप अगर फोर्स लगाओगे बहुत थोड़ा सा तो ये चीज मूव नहीं करेगी। ऐसा इमेजिन करो कि आपके दोनों हाथ की जो फिंगर्स हैं उन्हें आप इंटरलॉक कर लो और फिर आप हाथ को मूव करने की कोशिश करो तो हाथ मूव नहीं कर पाते, आपको कुछ अमाउंट में फोर्स लगाना ही पड़ता है, तब वो इंटरलॉकिंग ब्रेक होती है और तब आज जाके आपकी ऑब्जेक्ट चलना शुरू हो जाती है। तो ये सबसे पुराना एक्सप्लेनेशन था जो लोगों ने दिया, उतना कन्विंसिंग नहीं था, ठीक है ना, लेकिन हाँ लोग मान लेते थे कि मे बी यही कारण होगा, गड्ढे में फंसा हुआ है हमारा पत्थर तो मुझे थोड़ा सा फोर्स लगाना पड़ेगा तब वो गड्ढे से बाहर निकलेगा, ग्रूव से बाहर निकलेगा, इस तरह से समझा दिया जाता था, ठीक है ना।
दूसरी राम कथा बताई गई इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्सेस की। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्सेस, अब उन्होंने ये कह दिया कि भाई जब आप दो ऑब्जेक्ट्स को कांटेक्ट में रखते हो, जब आप दो ऑब्जेक्ट्स को कांटेक्ट में रखते हो तो उनके जो एटम्स और मॉलिक्यूल्स हैं वो आपस में क्या फॉर्म कर लेते हैं, बॉन्ड फॉर्म कर लेते हैं। तो थोड़ी सी केमिस्ट्री की बातें हुई यहाँ पे। उन्होंने क्या कह दिया, जब आप दो ऑब्जेक्ट्स को कांटेक्ट में रखते हो तो उनके जो सबसे क्लोज वाले एटम्स या मॉलिक्यूल्स हैं वो एक बॉन्ड फॉर्म कर लेते हैं। तो जैसे ही अब आप एक्सटर्नल फोर्स लगाना शुरू करते हो, इस बॉन्ड की कुछ स्ट्रेंथ होती है, ये टूटता नहीं है अचानक से। ये जो फोर्सेस हैं ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्सेस हैं। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्सेस हमारे ट्वेल्थ में आएँगे, इलेक्ट्रोस्टैटिक एंड मैग्नेटिक फोर्सेस, ठीक है ना। तो कह दिया कि फ्रिक्शन जो है वो एक तरह का इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स है जिससे कि कोई बॉन्डिंग हो गई है इनके एटम्स और मॉलिक्यूल्स के बीच में, तो आपको कुछ अमाउंट में फोर्स लगाना पड़ता है ताकि आप इन बॉन्ड्स को ब्रेक कर सको और ये पत्थर आगे मूव कर सके। बात समझ आई क्या? तो एक थ्योरी से ये भी कह दिया गया कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स है हमारा जो फ्रिक्शन है, ये थोड़ा सा ज्यादा कम कन्विंसिंग है एज कंपेयर टू ये जो हमने लेफ्ट में रामकथा सुनाई थी, ठीक है ना। तो हम क्योंकि पढ़े लिखे लोग हैं तो हम यही लॉजिक दे देते हैं कि हाँ भाई इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स है, किसी तरह का बॉन्ड फॉर्म हो जाता है और हमें उस बॉन्ड को तोड़ने के लिए कुछ अमाउंट में फोर्स लगाना पड़ता है। खैर ये सब कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए जरूरत नहीं है हमें, मैं बस आपको समझाना चाह रहा था कि फ्रिक्शन आता क्यों होगा, तो ऐसा आप मान सकते हो। एक बार आपने बॉन्ड ब्रेक कर दिया तो चीज चलने लग जाएगी, ठीक है ना। तो ये दो थ्योरी हैं जो कि दी गई हैं फ्रिक्शन के बारे में, ठीक है। हम किसे मानेंगे, हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक को मान लेते हैं। खैर अब होता क्या है कॉन्टैक्ट फोर्स, ये देखो, ठीक है। तो अगर हम बात करें नेट कॉन्टैक्ट फोर्स की, तो अभी तक आपने एक कॉन्टैक्ट फोर्स पढ़ चुके हो आप, कौन सा, कोई बता सकता है कॉन्टैक्ट फोर्स हमने पहले पढ़ा है क्या? अरे बोलो, अरे सो गए क्या सब? नॉर्मल रिएक्शन, बिल्कुल सही बात है। एम मास का पत्थर अगर आपके पास है तो इसके एफपीडी में मैं एक कॉन्टैक्ट फोर्स बनाता था, नॉर्मल रिएक्शन। बात समझ आई? तो ये भी तो कॉन्टैक्ट फोर्स था। तो फ्रिक्शन में खास बात क्या है, तो याद रखना है आपको, कॉन्टैक्ट फोर्स दो तरह के हमारे सिलेबस में आएँगे। पहला जो हम पढ़ चुके हैं नॉर्मल रिएक्शन, और दूसरा कॉन्टैक्ट फोर्स जो होता है जिसे हम कहते हैं फ्रिक्शन। बात समझ आई? ये दोनों मिलके बनाते हैं net contact force. Normal reaction की खास बात यह है कि ये ऑलवेज परपेंडिकुलर होता है, always perpendicular to contact surface, contact surface.
और फ्रिक्शन जब कभी भी लगेगा तो ये ऑलवेज लगेगा parallel to contact surface, always parallel to contact surface. यानी कि मैं ये कह सकता हूं कि नॉर्मल रिएक्शन और फ्रिक्शन हमेशा एक दूसरे से कैसे लगते हैं, परपेंडिकुलर लगते हैं। बात समझ आई? अब ऐसा मान लो कि एक पत्थर आपके पास एम मास का था, ठीक है ना, और ये रेस्ट पे है। मैंने यहां से एक फोर्स लगाया था कैपिटल एफ, पर बोला गया कि ब्लॉक तब भी रेस्ट पे है। आपने एक एक्सटर्नल फोर्स लगाया एफ, तब भी पत्थर चला नहीं। अगर हम पुराना एलएलएम पढ़ रहे होते तो मैं एक्सेलरेशन बोल देता एफ बाय एम। तो आप क्या कहोगे कि भाई धरती माँ एम जी से खींच रही होगी, नॉर्मल रिएक्शन ऊपर लग रहा होगा, और क्योंकि ये ब्लॉक रेस्ट पे है तो इसके ऊपर एक्स डायरेक्शन में भी नेट फोर्स क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। अब भाई एफ दिया था, नॉर्मल उसे बैलेंस कर नहीं सकता, एम जी उसे बैलेंस कर नहीं सकता, तो भगवान ने किसे भेजा होगा, फ्रिक्शन को। फ्रिक्शन ने जरूर उसके इक्वल और ऑपोजिट अमाउंट में लग के उसे क्या कर लिया होगा, बैलेंस कर लिया होगा। तो अगर मैं कॉन्टैक्ट सरफेसेस का फोर्स बताऊं, कॉन्टैक्ट फोर्स बताऊं, कौन लगा रहा है ये पूरा force, due to ground. Ground ने क्या-क्या फोर्स लगाया, मैं अगर आपसे ये पूछूं पत्थर के ऊपर ग्राउंड ने क्या-क्या फोर्स लगाया, सिर्फ वो ड्रॉ करके बताओ, तो आप ड्रॉ करोगे पहला फोर्स तो नॉर्मल रिएक्शन और दूसरा फोर्स आप ड्रॉ करोगे फ्रिक्शन। बात समझ आई? तो जब भी नेट फोर्स पूछा जाए हमसे, net contact force, net contact force, तो आपको याद रखना है नेट कॉन्टैक्ट फोर्स की वैल्यू होती है अंडर रूट ऑफ नॉर्मल का स्क्वायर प्लस फ्रिक्शन का स्क्वायर। ये मेंस वगैरह में इस तरह के क्वेश्चन आ जाते हैं। आपसे कोई बोले कि भाई ग्राउंड कितना फोर्स लग रहा है ये बताओ, तो जनरली लोग सिर्फ नॉर्मल बता के संतुष्ट हो जाते हैं, या कई लोग सिर्फ फ्रिक्शन बता के संतुष्ट हो जाते हैं। पर आपको याद रखना है अगर उन्होंने बोल दिया कि find the net contact force by ground, तो आपको under root of N square plus F square बताना है, यानी टोटल कॉन्टैक्ट फोर्स आपको बताना है। क्या आपको बात क्लियर हुई है? अरे भाई क्लियर हुआ क्या? ठीक है। अब इनके बीच में एक रिलेशन भी है जो कि डिपेंड करती है किसके ऊपर, नेचर ऑफ मटेरियल के ऊपर, ठीक है ना। तो relation, relation between friction and normal reaction, तो ये डिपेंड करती है किसके ऊपर, depends on nature of contact surfaces, on nature of contact surfaces.
तो मान लो यही चीज है कि नेट कॉन्टैक्ट फोर्स हम ड्रॉ कर रहे थे किसी ऑब्जेक्ट पे, तो एक तो लगा नॉर्मल रिएक्शन और एक लग गया फ्रिक्शन। तो नेट कॉन्टैक्ट फोर्स इस तरह से आ गया सी, जिससे मैंने डिनोट किया था। बात समझ आ रही है? तो ये एंगल अगर मैं आपसे बोलूं, अगर थीटा है यानी नेट कॉन्टैक्ट फोर्स, देखो हुआ क्या होगा, अगर मैं आपको एक कहानी जैसी बताऊं तो ऐसा हुआ होगा कि जब कुछ नहीं लग रहा था एक्सटर्नली, मान लो एक्सटर्नली कोई फोर्स नहीं था, तो ग्राउंड क्या लगा रहा होगा? नॉर्मल, सिर्फ नॉर्मल लगा रहा होगा। इस समय मैं आपसे पूछूं कि नेट कॉन्टैक्ट फोर्स क्या है, इस समय अगर मैं आपसे पूछूं कि भाई नेट कॉन्टैक्ट फोर्स क्या है, तो आप कहोगे net contact force normal reaction है, और वो वर्टिकल से कितना एंगल बना रहा है? जीरो एंगल बना रहा है। जैसे ही मैंने एक्सटर्नल फोर्स लगाया, क्या ग्राउंड ने फ्रिक्शन भी लगा दिया होगा? लगा दिया होगा। ग्राउंड के फ्रिक्शन लगाने की वजह से क्या नेट कॉन्टैक्ट फोर्स की डायरेक्शन अब भी वर्टिकल से जीरो है या कुछ एंगल बनाने लग गई? क्या अब नेट कॉन्टैक्ट फोर्स नॉर्मल है? नहीं। क्या नेट कॉन्टैक्ट फोर्स जो पहले नॉर्मल हुआ करता था अब वो अपने इनिशियल डायरेक्शन से कुछ एंगल बना रहा है? हाँ, एंगल बना रहा है, कितना? थीटा। तो इसी थीटा को अगर मैं कैलकुलेट करूं तो tan theta की वैल्यू मुझे क्या मिल जाएगी, आप देख सकते हो F by N. Tan theta की वैल्यू आपको मिल जाएगी क्या? F by N. और इसी रेशियो को, यानी जो angle net contact force external force लगाने पर बना लेता है अपनी इनिशियल डायरेक्शन के साथ, फिर से सुनना मेरी बात, जो एंगल नेट कॉन्टैक्ट फोर्स बना लेता है अपनी इनिशियल डायरेक्शन के साथ जब आप एक्सटर्नल फोर्स लगाओ, उसके टेन को कहा जाता है कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन। इसे हम कहते हैं coefficient of friction, coefficient of friction mu, mu से डिनोट कर दिया जाता है। बेसिकली म्यू को हम कहते हैं टेन थीटा, जो कि हो जाता है एफ बाय एन। बात समझ आई क्या? ये कोएफिशिएंट डिपेंड करेगा भाई किसके ऊपर, नेचर ऑफ मटेरियल के ऊपर। आपने एक्सटर्नली 10 न्यूटन लगाया तो सरफेस ने कितना खुद को इंक्लाइन कर लिया, उस नेट कॉन्टैक्ट फोर्स ने कितना खुद को इंक्लाइन कर लिया, उसके टेन को हम नाम देते थे म्यू। तो यहाँ से हमें फ्रिक्शन का फॉर्मूला पता चलता है म्यू एन। बात समझ आ रही है? फ्रिक्शन का जो हद से ज्यादा यूज होने वाला और इकलौता फॉर्मूला है वो आपको मिल गया क्या, म्यू एन, जहां एफ है फ्रिक्शनल फोर्स, एन है नॉर्मल रिएक्शन और म्यू है कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन। तो यहाँ से आपको एक चीज और भी दिख रही है कि भाई F is proportional to N, mu तो सरफेस के लिए फिक्स हो गया, ठीक है ना, depends on, depends on contact surface, तो म्यू तो कॉन्टैक्ट सरफेस पे डिपेंड कर गया है, यानी F is proportional to N। बात समझ आ रही है? F is proportional to N। जैसे जैसे आप नॉर्मल रिएक्शन बढ़ाओगे वैसे वैसे फ्रिक्शन की वैल्यू भी बढ़ती रहेगी। अच्छा, अगर मैं आपसे बोलूं कि क्या फ्रिक्शन की वैल्यू वन से बड़ी हो सकती है, तो आप क्या बोलोगे? सॉरी, म्यू की वैल्यू, क्या कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन की वैल्यू वन से बड़ी हो सकती है? क्या म्यू वन से बड़ा हो सकता है? मेरा सवाल आपसे ये है कि क्या म्यू वन से बड़ा हो सकता है? तो देखो, मैं एक चीज बताना चाहूँगा, बात समझो, ठीक है। वो ये है कि जब हम कोई चैप्टर पढ़ रहे होते हैं ना, नया चैप्टर स्टार्ट कर रहे होते हैं, एक बात समझो, मैं भी जैसे पढ़ाता हूँ तो मैं पाँच साल से पढ़ा रहा हूँ, बात समझना थोड़ी सी, ठीक है। मैं पाँच साल से पढ़ा रहा हूँ और हर साल ये चैप्टर जो फ्रिक्शन होता है, मुझे मेडिकल बैच में अलग पढ़ाना पड़ता है, इंजीनियरिंग में अलग पढ़ाना पड़ता है, रिपीटर में अलग पढ़ाना पड़ता है, मेडिकल रिपीटर में अलग पढ़ाना पड़ता है। तो अगर मुझे एक एक बैच भी मिले तो मिनिमम मैं हर बार इस चैप्टर को चार बार पढ़ाता हूँ हर साल, और मैक्सिमम मैंने इसे पढ़ाया है एक साल में बारह बार, समझ रहे हो, दो दो तीन तीन बैच थे हमारे पास। लेकिन हर बार मैं इसे इस तरीके से पढ़ाता हूँ कि मैं पहली बार पढ़ा रहा हूँ। उसका कारण यह है कि मैं ये मान के चलता हूँ कि सामने वाले को कुछ नहीं आता, ठीक है ना। तो अगर आप जब मैं पढ़ा रहा हूँ आप मैक्सिमम चाहते हो कि आप सीखो, तो उसके लिए एक चीज जरूर याद रखना कि आप भी इस तरह से बैठो कि आपको कुछ नहीं आता। मैं सही कह रहा हूँ, आपको पहले से ज्यादा अच्छी बात है, लेकिन अगर आपको इस तरह से बैठोगे ना कि हम तो सीखने बैठे हैं, जो हमारे पास है वो तो एडिशनल है, वो तो आपके लिए बेनिफिशियल ही है ना। पर अगर आप इस तरह से बैठे हो कि भाई हमें कुछ नहीं आता, जब ये आदमी पढ़ाए ऐसे रहा है कि इसे इसने कभी नहीं पढ़ाया, पहली बार पढ़ा रहा है, तो आपको भी इस तरह से बैठना चाहिए। अब जैसे मैंने ये पूछा है तो इसका आंसर सभी ने लगभग ना दिया है, ठीक है ना, कि नहीं नहीं। पर क्यों? क्योंकि आपने ऐसा सुना है कि म्यू वन से बड़ा नहीं होता। मैंने आपसे क्या कहा कि म्यू क्या है, टेन थीटा। मैं नहीं मान सकता कि यहाँ किसी को भी नहीं पता था कि टेन थीटा की वैल्यू कहाँ से कहाँ लाई करती है। क्या कोई ऐसा बच्चा है जिसे पता नहीं कि टेन थीटा कहाँ से कहाँ जा सकता है? अच्छा, बता सकता है कोई टेन थीटा कहाँ से कहाँ जा सकता है पॉजिटिव नंबर्स में? टेन थीटा की वैल्यू क्या क्या हो सकती है पॉजिटिव नंबर्स में, बताओ भाई। अरे क्या हो गया, सन्नाटा क्यों? क्या आपको नहीं पता कि टेन थीटा की वैल्यू क्या हो सकती है? सबको पता है कि टेन थीटा की वैल्यू जीरो से इंफिनिटी के बीच में कुछ भी हो सकती है। और मैंने आपसे कहा, क्या कहा कि म्यू जो कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन है वो क्या है, टेन थीटा है। तो सीधी सी बात है, the value of coefficient of friction, the value of coefficient of friction, coefficient of friction which is mu जो कि इक्वल है tan theta can be greater than one. हमारे सिलेबस में ऐसे क्वेश्चन बहुत कम आते हैं कि म्यू वन से बड़ा हो, पर इसका मतलब ये नहीं है कि म्यू वन से बड़ा नहीं हो सकता। भाई आपको कोई असर्शन रीजन में ये चीज दे सकता है, असर्शन रीजन में आपसे ये कह देगा the coefficient of friction can not be greater than one, तो स्टेटमेंट गलत है, बिल्कुल हो सकता है। आपके मॉड्यूल में एक क्वेश्चन है, एक वेज के ऊपर एक बच्चा बैठा होगा, वेज फिसल रहा होगा, आपको बताना होगा म्यू की वैल्यू क्या हो ताकि बच्चा फिसल के नीचे ना गिर जाए। उसका आंसर आता है root three which is one point seven three two. इसका मतलब कि कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन वन से बड़ा हो ही सकता है, और क्यों नहीं होगा भाई, वो तो प्रॉपर्टी ऑफ मटेरियल है। टेन थीटा हमने डिफाइन किया है म्यू को, क्या टेन थीटा वन से बड़ा हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है, तो कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन भी वन से बड़ा हो सकता है, ये याद रखना। हमारे सिलेबस में कोई चीज, हमारे सिलेबस में वैल्यूज नहीं आती वन से बड़ी, पर हमारे सिलेबस में ये नहीं है कि बच्चों को ये बताओ कि भाई जीरो से वन ही होता है, वन से बड़ा नहीं हो सकता, क्योंकि सिलेबस में ये तो कोई पूछ ही सकता है कि भाई वन से बड़ा हो सकता है कि नहीं हो सकता, तो बिल्कुल हो सकता है। बात क्लियर है क्या? जीरो से छोटा नहीं हो सकता, नेगेटिव नहीं हो सकता, ये आपको याद रखना है, ठीक है ना, क्योंकि एंगल विद वर्टिकल नेगेटिव होने का कोई सेंस नहीं होगा। क्लियर है क्या सभी को? चलो तो अब हम आ जाते हैं किसके ऊपर, या पहले मैं एक क्वेश्चन करा देता हूँ, काफी देर से मैं बोल रहा हूँ, थक गया मैं, तो काफी लोग इसका आंसर दे पाएँगे मैं जानता हूँ, पर फिर भी आपको ट्राई करना है, ठीक है। हम्म, तो क्वेश्चन ये है आपका कि एक इंक्लाइंड प्लेन है जो 37 डिग्री का एंगल बना रहा है, एक 2 केजी का पत्थर है, the 2 KG block, the 2 KG, अरे मिट जा भाई, the 2 KG block is at rest, तो आपको बताना है net contact force, net contact force by incline on the block. या मैं पूछ सकता था net contact force by the block on the incline, दोनों एक ही बात है, बता दो भाई।
तो ये सवाल सॉल्व करने के लिए फ्रिक्शन का ज्ञान होना कोई जरूरी नहीं है। क्यों नहीं है फ्रिक्शन का ज्ञान होना जरूरी? भाई एफबीटी बनाना जरा, क्या बनाओगे? धरती माँ ने खींचा 20 से, क्या अर्थ ने खींचा 20 न्यूटन से? हाँ। एक बात बताओ, क्या ये ब्लॉक रेस्ट पे है? रेस्ट पे है, अर्थात नेट फोर्स क्या है? नेट फोर्स है जीरो। किस डायरेक्शन में नेट फोर्स जीरो है? हर डायरेक्शन में नेट फोर्स जीरो है। इसके ऊपर और कौन फोर्स लगा सकता है? अर्थ ने लगा दिया, और कौन फोर्स लगा सकता है? इसके ऊपर इंक्लाइन प्लेन के अलावा और कोई फोर्स लगा सकता है क्या? दुनिया में और कोई है? नहीं। अर्थ ने अपना फोर्स लगा दिया है, तो इंक्लाइन प्लेन के अलावा और कोई फोर्स लगा सकता है क्या? नहीं। तो इंक्लाइन प्लेन को नेट फोर्स इसके ऊपर कितना लगाना पड़ेगा? अरे इंक्लाइंड प्लेन को नेट फोर्स इसके ऊपर कितना लगाना पड़ेगा? Net force, net force by incline on the block, कोई बार बार 16 लिख रहा है, इज 20 न्यूटन। अरे भाई जीरो कैसे होगी ये चीज? 20 न्यूटन नीचे फोर्स लग रहा है वर्टिकली डाउन, तो अगर ये रेस्ट पे है तो इस पे नेट फोर्स जीरो है, तो इंक्लाइन प्लेन को नेट फोर्स कितना लगाना पड़ रहा होगा? अरे 20 ही तो लगाना पड़ रहा होगा, तभी तो जीरो होगा। और कहाँ लगाना पड़ रहा होगा? वर्टिकली अप लगाना पड़ रहा होगा। अरे समझ पा रहे हो कि नहीं? इस तरह से उसे 20 न्यूटन का नेट कॉन्टैक्ट फोर्स लगाना पड़ेगा, तभी तो जीरो होगा। अब ये 20 कैसे आया होगा वो अब मैं समझ सकता हूं कि कॉन्टैक्ट फोर्स यहां आया होगा कुछ नॉर्मल रिएक्शन, और क्योंकि नीचे फिसलना चाह रहा है ब्लॉक तो फ्रिक्शन लग गया होगा कुछ ऊपर इस तरह से। तो नेट कॉन्टैक्ट फोर्स 20 आया होगा और वो किधर लगा होगा? वर्टिकली अप लगा होगा। अरे भाई समझ आ रही है क्या बात? क्लियर है क्या?
ठीक है, तो ये बस मैं आपको फील दिलाना चाह रहा था कि नेट कॉन्टैक्ट फोर्स का मीनिंग क्या होता है, ठीक है ना। सिर्फ फ्रिक्शन आंसर नहीं देना होता, यानी सिर्फ अलोंग द इंक्लाइन वाला आंसर नहीं देना होता, सिर्फ परपेंडिकुलर टू इंक्लाइन वाला आंसर नहीं देना होता, आपको नेट फोर्स आंसर देना होता है। बात समझ आई? तो जिन लोगों ने 16 दिया है ना वो लोग फ्रिक्शन बता रहे हैं, जिन लोगों ने सॉरी जिन लोगों ने 12 दिया है फ्रिक्शन बता रहे हैं, जिन लोगों ने 16 दिया है वो नॉर्मल बता रहे हैं। पर उस समय मैं नहीं जा रहा था, ये बड़ा ही सिंपल सा क्वेश्चन था, आपको नेट फोर्स बताना था। बात समझ आ गई? अब हम चलते हैं थोड़ा डिटेल में, जो है type of friction. Type of friction, तो ये समझना काफी जरूरी है। दो टाइप के फ्रिक्शन हम पढ़ने वाले हैं। पहला कहलाता है आपका स्टैटिक फ्रिक्शन, ठीक है ना, और दूसरा कहलाता है आपका काइनेटिक फ्रिक्शन। क्या मीनिंग है दोनों का? स्टैटिक फ्रिक्शन का मीनिंग क्या है और काइनेटिक फ्रिक्शन का मीनिंग क्या है? सबसे पहले मैं एक इंपॉर्टेंट चीज लिखूँगा फ्रिक्शन के बारे में। अगर मैं आपसे बोलूं स्टेटमेंट, जैसे ये पढ़ने से पहले हम चलो स्टेटमेंट्स लिख लेते हैं, तो आपको बताना है भाई ट्रू है या फॉल्स है, ट्रू या फॉल्स, ठीक है। तो पहला स्टेटमेंट मैं आपको बोलता हूं कि स्टैटिक फ्रिक्शन, या चलो स्टैटिक फ्रिक्शन अभी हमने पढ़ा नहीं है तो उसके बारे में बाद में पूछेंगे क्वेश्चन, चलो बाद में पूछ लेंगे। पहले मैं आपको पर्पस ऑफ फ्रिक्शन बताता हूँ। पर्पस क्या है फ्रिक्शन, फ्रिक्शन आता क्यों है, चाहता क्या है वो हमसे, ठीक है ना। कोई मुझे बता सकता है पर्पस ऑफ फ्रिक्शन क्या है? पर्पस ऑफ फ्रिक्शन, ठीक है ना। अगर मैं आपसे बोलूं, चलो स्टेटमेंट पूछ ही लेता हूं, मेरा मन नहीं बढ़ रहा, ठीक है ना। चलो तो ट्रू या फॉल्स बता दो। तो पहला स्टेटमेंट है कि फ्रिक्शन अपोजेज मोशन और दूसरा है फ्रिक्शन सपोर्ट्स मोशन। बताइए ट्रू और फॉल्स आपको बताना है।
किसी ने आके कह दिया कि भाई फ्रिक्शन अपोजेज मोशन, ये बात सही है कि गलत है? सम केस हो जाएगा तो गलत हो जाएगा। उनने कह दिया ना, स्टेटमेंट दे दिया फ्रिक्शन अपोजेज मोशन, ठीक है ना, ठीक है, तो वो मतलब फिक्स बोल रहे हैं वो कि ऐसा है ही, ऐसा ही है, फ्रिक्शन अपोज करता है मोशन को। चलो मैं अगर आप इसमें कंफ्यूज हो रहे हो लैंग्वेज में तो यहाँ कैन डाल देता हूँ, friction can oppose motion, friction can support motion. अब बता दो, अब क्लियर कट है, अब आप आंसर दे सकते हो। तो भाई बात आती है ट्रू और यहाँ भी आती है ट्रू, तो एक सिंगल स्टेटमेंट क्या लिख देना चाहिए भाई, सपोर्ट भी कर रहा है अपोज भी कर रहा है, तो पर्पस ऑफ फ्रिक्शन होता है friction opposes relative motion, relative motion और इट्स टेंडेंसी, टेंडेंसी रिलेटिव मोशन होने की संभावना या रिलेटिव मोशन दोनों को जो अपोज करता है वो काम है फ्रिक्शन का। इसे मोशन से कोई दिक्कत नहीं है, ये चाहता है आप एक दूसरे के रिस्पेक्ट में मोशन ना करो, यानी दो ऑब्जेक्ट्स जो कांटेक्ट में हैं वो एक दूसरे के रिस्पेक्ट में मोशन ना करें, एक दूसरे के रिस्पेक्ट में रेस्ट पे रहें। दोनों चल रही हो सकती हैं पर दोनों एक साथ चलें। फ्रिक्शन का सिर्फ एक पर्पस है, वो चाहता है कि जो दो, जो भी ऑब्जेक्ट्स कांटेक्ट में हैं वो एक साथ मूव करें, उनके बीच में कोई रिलेटिव मोशन ना हो या टेंडेंसी भी ना हो, कोई संभावना भी ना हो। अगर संभावना भी है रिलेटिव मोशन होने की तो भी फ्रिक्शन लग के अपोज करने लग जाता है। जिसमें स्टैटिक फ्रिक्शन जो है वो अपोज करता है tendency, tendency of relative motion. जो आपका स्टैटिक फ्रिक्शन है वो अपोज करता है टेंडेंसी ऑफ रिलेटिव मोशन, यानी जब संभावना है रिलेटिव मोशन की और आप उसे अपोज करना चाहते हो, संभावना को अपोज करना चाहते हो, पॉसिबिलिटी को अपोज करना चाहते हो, तो स्टैटिक फ्रिक्शन एक्ट करता है। लेकिन एक बार अगर रिलेटिव मोशन शुरू हो गया, अब रिलेटिव मोशन शुरू हो चुका है, अब आप उसे अपोज करना चाहते हो तो फिर लगता है kinetic friction opposes relative motion. तो अगर आपसे कोई पूछे कि स्टैटिक फ्रिक्शन क्या करता है, क्या स्टैटिक फ्रिक्शन अपोज करता है मोशन को? नहीं, static friction opposes the tendency of relative motion. बात समझ आ रही है? Kinetic friction opposes the relative motion. एक बार रिलेटिव मोशन होने लग गया तो उसे अपोज कौन करता है? काइनेटिक फ्रिक्शन अपोज करता है।
बात समझ आ रही है? ठीक है। अब यहाँ पे हम डिफाइन करते हैं म्यू एस और म्यू के, म्यू एस और म्यू के। तो ऑल्दो कॉन्टैक्ट सरफेस के लिए कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन तो कांस्टेंट होना चाहिए था, लेकिन ऐसा एक्सपेरिमेंटली देखा गया कि जब तक पत्थर नहीं चलता है कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन कुछ रहता है, लेकिन पत्थर अगर स्लाइड करने लग जाए तो फिर कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन थोड़ा सा चेंज हो जाता है। तो यहाँ मैं इसे कह रहा हूँ coefficient of, coefficient of static friction. अगर क्वेश्चन में कुछ नहीं बोला गया तो दोनों को हम सेम मान लेते हैं, इनमें बहुत ज्यादा अंतर नहीं होता है, पॉइंट वन पॉइंट टू इनका अंतर होता है, ठीक है ना। ये कोएफिशिएंट ऑफ काइनेटिक फ्रिक्शन, और किसी भी पेयर के लिए, किसी भी कॉन्टैक्ट सरफेस पेयर के लिए mu S is always greater than mu K. Coefficient of static friction is always greater than coefficient of kinetic friction. अच्छा, वो आपको याद होगा फ्रिक्शन का फॉर्मूला हम लाए थे म्यू इंटू एन, यानी friction was proportional to normal reaction, ये आपने देखा था। तो अब लोगों ने क्या किया, ऐसा सोच के देखो, अब लोगों ने क्या किया, एक पत्थर लिया एम मास का और यहाँ से फोर्स लगाया, बात समझ आ रही है। तो उसे अपोज करने के लिए ऑब्वियसली फ्रिक्शन लग रहा होगा, तो उन्होंने प्लॉट करना चाहा किसे, ये जो लग रहा है आपका फोर्स फ्रिक्शन का बाय एक्सटर्नल फोर्स। तो जब कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगाया तो उन्होंने देखा कि फ्रिक्शन जीरो था, बात सही है। जब कोई फोर्स आप नहीं लगा रहे हो तो क्या कोई रिलेटिव मोशन होने की टेंडेंसी है? नहीं। क्या रिलेटिव मोशन हो रहा है? नहीं। तो कोई फ्रिक्शन लगेगा? नहीं। फिर जैसे जैसे आपने एफ को बढ़ाया, जैसे जैसे आपने एक्सटर्नल फोर्स बढ़ाया, आप ऐसा सोच के देखो कि मान लो यहाँ पे दिया हुआ था कोएफिशिएंट ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन है पॉइंट फाइव, इस पत्थर का मास है चार केजी, तो क्या आप मुझे बता सकते हो कि स्टैटिक फ्रिक्शन की वैल्यू क्या होगी? तो स्टैटिक फ्रिक्शन की वैल्यू मैं बताता हूं म्यू एस इंटू एन, यानी कि point five into normal reaction. Normal कितना होगा ये दिख जाना चाहिए अब, एम जी चालीस है तो नॉर्मल भी कितना होगा चालीस, यानी कि बीस न्यूटन। अच्छा, क्या ये स्टैटिक फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू है? हाँ, ये स्टैटिक फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू है। मैक्सिमम फ्रिक्शन कितना लग सकता है? बीस न्यूटन। क्या हमेशा फ्रिक्शन बीस न्यूटन लगेगा? तो उसे इनने ग्राफ से देखा, ग्राफ जो बना वो कुछ ऐसा बना, इस तरह का कुछ एक्सपेरिमेंटल ग्राफ फॉर्म हुआ। तो यहाँ आप देख सकते हो कि इस रीजन में F is proportional to external F। इसका मतलब फ्रिक्शन की वैल्यू वैसे वैसे बढ़ रही थी जैसे आप एक्सटर्नल फोर्स की वैल्यू बढ़ा रहे हो। बात समझ पा रहे हो? <clears throat> तो यही हम ये कह देते हैं स्टैटिक फ्रिक्शन के बारे में, इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है वो देख लो। Static friction और काइनेटिक फ्रिक्शन, इनके बारे में सबसे जरूरी पॉइंट जो है वो मैं लिख रहा हूं, ठीक है ना। समराइज करके अगर मैं लिखूं तो पहली चीज ये तो क्या कर रहा था, ये opposes tendency of relative motion, tendency of relative motion, जबकि ये क्या कर रहा है, ये सीधा सीधा अपोज कर देता है रिलेटिव मोशन को, ठीक है ना। बात समझ आ रही है सबको। इसकी एक मैक्सिमम वैल्यू है, इसकी जो मैक्सिमम वैल्यू है वो है म्यू एस इंटू एन, यानी स्टैटिक फ्रिक्शन की वैल्यू जीरो से लेके और अपनी मैक्सिमम वैल्यू के बीच में कुछ भी हो सकती है। इसीलिए इसे हम कहते हैं सेल्फ एडजस्टिंग फोर्स, इसीलिए इसे हम कहते हैं सेल्फ एडजस्टिंग फोर्स। जबकि जो काइनेटिक फ्रिक्शन है उसकी जो वैल्यू है वो फिक्स है, वो है म्यू के इंटू एन, और ये कॉन्टैक्ट कांस्टेंट वैल्यू फोर्स है, कांस्टेंट वैल्यू फोर्स है। तो ग्राफ में यहाँ जो आपको दिख रहा था ना, जो आपको प्रोपोर्शनैलिटी में दिख रहा है, तो ये आपको दिख रहा है भाई स्टैटिक फ्रिक्शन, यहाँ जो एक्ट कर रहा है वो स्टैटिक फ्रिक्शन एक्ट कर रहा है, जबकि एकदम बम्प आने के बाद जो फ्लैट लाइन आ गई है वो रिप्रेजेंट कर रही है कांस्टेंट वैल्यू, यानी कि काइनेटिक फ्रिक्शन। अब ऐसा होता क्यों है ये समझने की कोशिश करो। तो हमारे पत्थर पर मैक्सिमम फ्रिक्शन लग सकता था 20 न्यूटन। अब कहानी समझना, ठीक है ना। ये आपका ब्लॉक था, इस पे एफ एस मैक्स जो लग सकता है स्टैटिक फ्रिक्शन वो पॉइंट फाइव इंटू फोर्टी यानी कि 20 न्यूटन लग सकता है, ठीक है। 4 केजी का आपका ब्लॉक है। अब यहाँ से आप फोर्स लगा रहे थे, ऐसा सोच के देखो कि मैं जानना चाहता हूँ एफ और एफ की वैल्यूज क्या होंगी। जब मैं एफ को जीरो रखूंगा तो क्या रिलेटिव मोशन होने की कोई संभावना है? नहीं। तो क्या कोई फ्रिक्शन लगेगा? नहीं। जैसे ही मैं 10 न्यूटन का फोर्स लगाऊंगा, अब आप बताओ कितना फ्रिक्शन लगना चाहिए। आपने राइट की तरफ फोर्स लगाया है 10 न्यूटन, अगर मैं नीचे फ्रिक्शन लगा दूं 20 न्यूटन तो नेट फोर्स तो लेफ्ट में आ गया ना। अरे आ गया कि नहीं? अगर मैं स्टैटिक फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू लगा दूं 20 न्यूटन तो नेट फोर्स तो लेफ्ट में आ गया, तो आपका पत्थर लेफ्ट में चलने लग जाएगा। ऐसा किसी ने जीवन में देखा है? ऐसा कभी आपने जीवन में देखा है कि एक पत्थर रखा हो जमीन पे, आप राइट में धक्का मारो पत्थर लेफ्ट में चलने लग जाए, दुनिया तबाह हो जाएगी, है कि नहीं? दिमाग खराब हो जाएगा तुम्हारा कि ये क्या मजाक है भाई, मैं राइट में धक्का मार रहा हूँ पत्थर लेफ्ट में चल रहा है, कि भाई फ्रिक्शन लग गया। अरे तो फ्रिक्शन का तो काम था रोक के रखना, यहाँ तो फ्रिक्शन ने ही मोशन करा दिया, फ्रिक्शन ने लेफ्ट में चला दिया, तो गड़बड़ हो जाएगी कि नहीं? तो फिर फ्रिक्शन भी कितना लगता है मेरे भाई, 10 न्यूटन ही लगता है। समझ आ रही है बात? अगर मैंने 15 न्यूटन का फोर्स लगाया एक्सटर्नली, ऐसा समझने की कोशिश करो, 4 केजी का आपका ब्लॉक है, आपने 15 न्यूटन लगाया, स्टैटिक फ्रिक्शन अपने मन में देखेगा कि मैं मैक्सिमम कितना लग सकता हूं, 20।
मैं मैक्सिमम कितना लग सकता हूँ? 20। तो क्या मुझे 20 लग जाना चाहिए उल्टी डायरेक्शन में? अरे नहीं, अगर स्टैटिक फ्रिक्शन 20 लग गया तो, तो लेफ्ट में नेट फोर्स 5 हो जाएगा। लेफ्ट में 5 हो यानी कि पत्थर लेफ्ट में चलने लगेगा। फिर से कॉमन सेंस से परे बात हो गई, तो फिर उसे कितना लगना पड़ेगा? 15 न्यूटन। इसलिए इस भाई को नाम क्या दिया गया है? Self adjusting force. ये खुद को एडजस्ट करता है ताकि चीजें खराब ना हो, ब्लॉक स्लाइड करना शुरू ना करे। जैसे ही मैंने 20 न्यूटन लगाया, अब ये कहेगा भाई मैं तो अपनी मैक्सिमम क्षमता पे पहुँच चुका हूँ। अगर आपने 20 न्यूटन का फोर्स लगा दिया है, यहाँ मैं बात करूँ स्टैटिक फ्रिक्शन की, अगर आपने 20 न्यूटन का फोर्स लगा दिया है तो मैक्सिमम 20 लग जाएगा और ये जस्ट रोक के रख पाएगा। लेकिन जैसे ही आपने 21 न्यूटन का फोर्स लगाया, अब स्टैटिक फ्रिक्शन बोलेगा कि भाई मेरे रेंज और डोमेन से बाहर जा चुकी है बात, मैंने अपनी पूरी कोशिश कर ली, अब मैं पत्थर को रोक के नहीं रख सकता, तो अब मेरे लगने का भी कोई सेंस नहीं है क्योंकि अब स्टैटिक चीजें रहने ही नहीं वाली हैं, तो ये लगता ही नहीं है। तो फिर पिक्चर में कौन आता है? तो फिर पिक्चर में एंट्री होती है भाई काइनेटिक फ्रिक्शन की, जो अब तक शांत बैठे हुए थे क्योंकि चीजें स्टैटिक थी। उन्होंने कहा ठीक है, सारी बातें स्टैटिक फ्रिक्शन संभाल रहा है, उसे संभालने दो, हमारी अभी कोई जरूरत नहीं है। लेकिन जैसे ही सामने वाले ने 21 न्यूटन का फोर्स लगाया, अब यहाँ पे देखो मैंने आपसे कहा था इस क्वेश्चन में स्टैटिक फ्रिक्शन का म्यू 0.5 है, काइनेटिक का उससे छोटा ही होगा, मैं मान लेता हूँ 0.4 है। तो काइनेटिक फ्रिक्शन जो कि कांस्टेंट वैल्यू है उसकी वैल्यू होगी 0.4 इंटू फोर्टी यानी कि 16 न्यूटन। तो अब ऑल्दो इसकी वैल्यू 20 से कम है, लेकिन अब क्योंकि स्टैटिक फ्रिक्शन हार मान चुका है तो अब सारी बात किस पे आ जाती है? काइनेटिक फ्रिक्शन पे। वो तो कांस्टेंट वैल्यू ही रखता है, वो जितना लग सकता है वो लगने लग जाता है, बस। समझ आ रही है बात? अब आप कुछ भी कर दो, आप इसे 30 न्यूटन कर दो, उसे कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, ये कितना ही लगेगा, 16 न्यूटन ही लगेगा। अरे बात क्लियर हुई क्या? क्या रोल होता है, किस तरह से पूरी कहानी चलती है स्टैटिक और काइनेटिक फ्रिक्शन की, आपको समझ आया? पहले बात को संभालने की कोशिश कौन करेगा? स्टैटिक फ्रिक्शन। वो देखेगा कि क्या मेरी क्षमता में है पत्थर को रोक के रख पाना, रिलेटिव मोशन को अवॉइड कर पाना, तो जितने की जरूरत होगी वो एग्जैक्टली उतना ही पे करेगा, यानी उतना ही फोर्स लगाएगा। लेकिन जब उसके हाथ से बात बाहर निकल जाएगी, उसके काबू से बाहर निकल जाएगी बात, उससे ज्यादा फोर्स लगने लग जाएगा, तो सारी बात कौन संभालेगा? काइनेटिक फ्रिक्शन संभालेगा। उसकी तो वैल्यू कांस्टेंट है, वो उतना ही लगने लग जाएगा। अरे भाई बात समझ आई क्या? क्या है, क्लियर है सभी को? चलो अब क्वेश्चन कर लेते हैं, बहुत देर से बोल लिया मैं, ध्यान से करें कृपया।
तो पाँच के जी का आपका पत्थर है, म्यू एस इसका पॉइंट फाइव है, म्यू के इसका पॉइंट फोर है। पहली चीज आपको बतानी है F max for block to be at rest, और दूसरा आपको बताना है value of acceleration and friction on the block when F is equal to 30 newton. और तीसरा आपको बताना है net contact force, net contact force by ground, force by ground when F is equal to 20 newton पहला पार्ट, और दूसरा part F is equal to 30 newton. करो भाई, ध्यान से करना, अच्छे से एफबीडी बना के सॉल्व करो।
ठीक है, चलो देख लेते हैं। सबसे पहले तो बोला गया है maximum force for the block to be at rest. सबसे पहले मैं स्टैटिक फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू निकाल लूँगा, जो हो जाएगी mu S into N. M G आपको दिया गया है 50 न्यूटन, तो नॉर्मल रिएक्शन भी कितना हो जाएगा, 50 न्यूटन, है कि नहीं। तो स्टैटिक फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू जो हो सकती है वो हो जाएगी पॉइंट फाइव इंटू फिफ्टी, यानी मैक्सिमम स्टैटिक फ्रिक्शन लग सकता है आपका 25 न्यूटन। तो जब तक आप 25 न्यूटन नहीं लगाओगे पत्थर चलने वाला तो है नहीं। तो F की जो मैक्सिमम वैल्यू मैं लगा सकता हूँ वो कितनी लगा सकता हूँ, 25 न्यूटन लगा सकता हूँ। तब तक स्टैटिक फ्रिक्शन एक्ट करेगा, और स्टैटिक का मतलब ही हुआ कि रेस्ट पे रहने वाला है, अरे है कि नहीं। अब जैसे ही आपने लगाया 30 न्यूटन, अब समझने की कोशिश करो, पत्थर 5 केजी का था आपका, आपने एक्सटर्नली लगा दिया 30 न्यूटन। 30 न्यूटन लगते ही फ्रिक्शन ने कहा कि भाई मेरे तो लेवल से बाहर की बात है, मैं तो मैक्सिमम 25 लग सकता हूं, तो बात अब किसे संभालनी होगी, काइनेटिक फ्रिक्शन को। अब वो भले ही कम लगता है पर उसे लगना तो है ही। तो ये हो गया 20 न्यूटन। उसने कहा भाई मैं लग जाऊँगा पीछे, रिलेटिव मोशन मुझे अपोज करना है, मैं कितना लग जाता हूँ, 20 न्यूटन। पर आप देख रहे हो कि नेट फोर्स जीरो नहीं हो सकता, यानी ब्लॉक का ऑब्वियसली क्या होने वाला है, एक्सेलरेशन होने वाला है, क्योंकि इस केस में क्या एक्ट कर रहा है, काइनेटिक फ्रिक्शन एक्ट कर रहा है। तो एक्सेलरेशन सिंपली हो जाएगा आगे का फोर्स माइनस पीछे का फोर्स अपॉन मास, यानी कि हमें मिल गया एक्सेलरेशन कितना, 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। यानी जब आप 30 न्यूटन का फोर्स लगाओगे तो ब्लॉक का एक्सेलरेशन 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर हो जाएगा। बात समझ आई क्या? अगली चीज है आपको बताना है नेट कॉन्टैक्ट फोर्स जब आपने 20 न्यूटन का फोर्स लगाया। तो सोच के देखो जब 20 न्यूटन का फोर्स लगाया गया होगा उस समय पर, उस समय पर एक एमजी लग रहा है नीचे, कौन सा फ्रिक्शन एक्ट कर रहा होगा, स्टैटिक या काइनेटिक? तो हम देख सकते हैं कि 20 newton is less than 25 newton, जो कि स्टैटिक की मैक्सिमम वैल्यू है। तो इस समय स्टैटिक ने बात संभाल रखी होगी 20 यहाँ पे लग के, और नॉर्मल रिएक्शन तो ऑब्वियसली कितना लग रहा होगा, 50 न्यूटन लग ही रहा होगा। तो नेट कॉन्टैक्ट फोर्स जो होगा हमारा सी, उसकी वैल्यू हो जाएगी अंडर रूट ऑफ 50 का स्क्वायर प्लस 20 का स्क्वायर। अरे भाई बात समझ आई क्या? लेकिन जैसे ही आपने 30 न्यूटन लगाया अगर, अब तो आप समझ गए कि नॉर्मल पे तो कुछ फर्क नहीं पड़ रहा, वो तो 50 ही है। लेकिन जैसे ही मैंने 30 न्यूटन लगाया है, अब यहाँ पे स्टैटिक फ्रिक्शन नहीं लग सकता, अब यहाँ पे लग रहा होगा काइनेटिक फ्रिक्शन, और उस काइनेटिक फ्रिक्शन की भी मैक्सिमम वैल्यू कितनी है, 20 न्यूटन। यानी अब भी कॉन्टैक्ट फोर्स क्या आएगा, अंडर रूट ऑफ 50 का स्क्वायर प्लस 20 का स्क्वायर, लेकिन दोनों में एक अंतर है। पिछले वाले के लिए जो 20 है वो स्टैटिक फ्रिक्शन का 20 है, और अब जो 20 है वो काइनेटिक फ्रिक्शन का 20 है। अरे बात समझ आई क्या? क्या क्लियर है सभी को? किसी को कोई डाउट? सिंपल है। चलो तो एक और क्वेश्चन कर लेते हैं अगला, ध्यान से करना। ये एंगल 37 डिग्री है, ब्लॉक आपका 5 केजी का है, म्यू एस की वैल्यू आपको 0.5 दी गई है। तो आपको बताना है value of F such that block stays in equilibrium, और दूसरा आपको बताना है value of F such that no friction acts on the block. करो भाई, अच्छा क्वेश्चन है, कर लिया आपने तो बहुत बढ़िया बात है।
चलो देख लो, सब लोग बहुत अलग-अलग दिशाओं में जा रहे हैं, मैं नहीं चाहता, पहले ही क्वेश्चन है इसलिए मैं चाहूँगा कि आप लोग अच्छे से समझ लो, ठीक है। प्लीज करना बंद कर दो, सभी लोग बंद कर दो, जिन लोगों ने आंसर दे दिया अच्छी बात है, बाकी लोग रुक जाओ थोड़ा, ठीक है। सबसे पहले मैं क्या करूँगा, कंपोनेंट्स बना लेता हूँ। यहाँ पे आएगा M G sine theta 50 sine 37 यानी 30 न्यूटन, यहाँ 50 कॉस थीटा यानी कि 40 न्यूटन। बात समझ रहे हो ना, मैंने एम जी के कंपोनेंट्स ड्रॉ किए हैं ताकि डायग्राम थोड़ा सा क्लियर दिखे। अरे समझ आ रहा है कि नहीं? नॉर्मल रिएक्शन इधर लगेगा हमारा, पूरी कहानी नॉर्मल पे ही बेस्ड होती है, तो नॉर्मल तो 40 ही रहने वाला है क्योंकि परपेंडिकुलर टू इंक्लाइन तो कोई मूव कर नहीं सकता। बात समझ आ रही है? तो मैं लगे हाथ स्टैटिक फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू भी निकाल लेता हूं, जो कि होगी 0.5 इंटू फोर्टी यानी कि 20 न्यूटन, और काइनेटिक फ्रिक्शन की वैल्यू भी निकाल लेता हूं जो कि है 0.4 इंटू फोर्टी यानी कि 16 न्यूटन। तो ये इनकी वैल्यूज हैं। अब सबसे पहली चीज आपसे बोली गई है कि वैल्यू ऑफ एफ क्या हो ताकि ब्लॉक इक्विलिब्रियम में रहे। दो चीजें बोली जा सकती थी, एक तो ब्लॉक किस पे रहे, रेस्ट पे रहे, बात समझ आ रही है, और दूसरा किस पे रहे, इक्विलिब्रियम में रहे। इक्विलिब्रियम का मतलब सीधा सीधा सा है कि नेट फोर्स जीरो होना चाहिए। तो पहले मैं रेस्ट की सिचुएशन समझ लेता हूं, क्योंकि रेस्ट पे होगा तो नेट फोर्स तो जीरो हो गई होगी। अब ऐसा सोच के देखो कि ये पत्थर इस तरह से इंक्लाइन प्लेन पे रखा हुआ है, अलोंग द इंक्लाइन ही मूव कर सकता है ये। इस पे आप इधर से फोर्स लगा रहे हो एफ, नीचे की तरफ धरती से खींच रही है 30 न्यूटन से। बात समझ आ रही है? तो एक आंसर तो मैं डायरेक्टली बता सकता हूं, वो है सेकंड वाला पार्ट। क्या वैल्यू हो एफ की ताकि कोई फ्रिक्शन ना लगे। अच्छा देखो, फ्रिक्शन कैसे लगेगा? स्टैटिक फ्रिक्शन तब लगता है जब रिलेटिव मोशन होने की कोई संभावना हो, कोई टेंडेंसी हो। अगर पत्थर नीचे फिसलने की कोशिश करेगा तो फ्रिक्शन कहाँ लगेगा? ऊपर। अगर पत्थर ऊपर फिसलने की कोशिश करेगा तो फ्रिक्शन कहाँ लगेगा? नीचे। अगर पत्थर फिसलने की ही कोशिश नहीं करेगा, यानी मैं पहले सेकंड पार्ट सॉल्व कर रहा हूं, ध्यान से सुनना। If there is no tendency, if there is no tendency ठीक है ना, if there is no tendency of relative motion, समझ आ रही है बात? अगर रिलेटिव मोशन की कोई टेंडेंसी ही ना हो तो no friction will act, no friction will act, यानी ना ब्लॉक की ऊपर चलने की संभावना हो ना नीचे चलने की। ऐसा कब हो सकता है? जब नेट फोर्स पहले से ही जीरो हो, तो फ्रिक्शन थोड़ी ना लग के अब नेट फोर्स को डिसबैलेंस करेगा। तो अगर मैं F को 30 न्यूटन लगा दूँ तो क्या मैं कह सकता हूँ कि फ्रिक्शन की कोई जरूरत ही नहीं है? आपने अलोंग द इंक्लाइन वाले फोर्सेस को पहले से ही बैलेंस कर दिया, तो इस केस में फ्रिक्शन की वैल्यू क्या आ जाती है? जीरो। कोई फ्रिक्शन एक्ट नहीं करता, फ्रिक्शन की हमें जरूरत ही नहीं पड़ी, चीजें पहले से संभली हुई हैं। क्या ये क्लियर हो गया सभी को? अब आ जाते हैं पहले पार्ट। पहला पार्ट ही इंपॉर्टेंट था। आप ऐसा सोच के देखो कि ये इंक्लाइंड प्लेन है जहाँ अर्थ नीचे खींच रही है 30 न्यूटन से और मैंने फोर्स लगा रखा है F। दो चीजें संभव हैं। आपने फोर्स इतना ज्यादा लगाया हो कि पत्थर जस्ट ऊपर स्लाइड करने वाला है। बात समझ आ रही है? मैंने इतना फोर्स लगाया कि ब्लॉक जस्ट ऊपर स्लाइड करने वाला है, या हो सकता है मैंने इतना कम फोर्स लगाया कि ब्लॉक जस्ट नीचे स्लाइड करने वाला है। बात समझ आ रही है? ध्यान से सुनो। तो just about to slide up, जैसे ही ब्लॉक जस्ट स्लाइड करने वाला है ऊपर, इतना ज्यादा मैंने फोर्स लगाया है। तो ऐसा सोच के देखो कि अभी तक ब्लॉक रेस्ट पे था, अभी तक ब्लॉक रेस्ट पे है और जस्ट स्लाइड करने वाला है वो ऊपर, तो इस समय कौन सा फ्रिक्शन लग रहा होगा? जब करने वाला है कौन सा फ्रिक्शन लग रहा होगा? स्टैटिक फ्रिक्शन। इस समय पे लग रहा होगा स्टैटिक फ्रिक्शन और जस्ट उसने रोक के रखा होगा। अब लगेगा किधर स्टैटिक फ्रिक्शन, ये बता सकते हो? ब्लॉक जस्ट स्लाइड करने वाला है ऊपर, यानी कि इस समय स्टैटिक फ्रिक्शन अपनी पूरी वैल्यू लगा चुका होगा नीचे। अरे लगा चुका होगा कि नहीं? जो कि कितनी है? 20 न्यूटन। बात समझ आ रही है? स्टैटिक फ्रिक्शन अपनी पूरी मैक्सिमम वैल्यू लगा चुका होगा जो कि कितनी है? 20 न्यूटन। तो इस समय इसका मतलब आपने फोर्स कितना लगा रखा होगा, वो हो जाएगा 30 प्लस 20 यानी कि 50 न्यूटन। बात समझ आ रही है? तो ये केस तो सभी लोग ध्यान में ले लेते हैं, पर सब लोग ये वाला नहीं ले पाते। Just about to slide down, अरे ये भी तो संभव है। हो सकता है आपने इतना कम फोर्स लगाया है कि पत्थर नीचे फिसलने वाला है। अगर जस्ट उसकी नीचे फिसलने की संभावना है, बात समझ आ रही है, अगर उसकी जस्ट नीचे फिसलने की संभावना है तो इस समय फ्रिक्शन कहाँ लगा होगा? बताओ, बताओ भाई।
अगर पत्थर जस्ट नीचे स्लाइड करने वाला है, आपने इतना कम फोर्स लगा रखा है, इसका मतलब फ्रिक्शन जस्ट कहाँ लग रहा होगा? अरे क्यों नहीं लगेगा भाई, पत्थर नीचे स्लाइड होने वाला है। अगर पत्थर नीचे स्लाइड होने वाला है, if it has a tendency to slide down, then the friction will act up, और वो जस्ट अपनी मैक्सिमम वैल्यू ऊपर लगा चुका होगा। अरे बात समझ आ रही है? तो बचा कुछ आपने लगा रखा है, अगर आपने इससे कम किया ना फोर्स, तो फिर पत्थर नीचे स्लाइड कर जाएगा। तो इस केस में मैं कह सकता हूं कि F प्लस ट्वेंटी ये होना चाहिए थर्टी, यानी F की वैल्यू क्या आ गई दस न्यूटन। तो अगर आप दस न्यूटन से कम लगाते हो तो पत्थर नीचे स्लाइड कर जाएगा। अगर आप पचास न्यूटन से ज्यादा लगाते हो तो पत्थर ऊपर स्लाइड कर जाएगा। अगर आप तीस न्यूटन लगाते हो, जो कि इनके बीच में आ रहा है देखो, तो फ्रिक्शन लगेगा ही नहीं। तो जो आंसर हमारा फर्स्ट पार्ट का आता है वो आता है कि force must be between ten newton to fifty newton. अगर आप दस से पचास न्यूटन के बीच में फोर्स लगा रहे हो तो आपका पत्थर रेस्ट पर रहेगा। अरे भाई बात समझ आई क्या? दस से कम लगाते ही पत्थर नीचे स्लाइड करेगा, पचास से ज्यादा लगाते ही पत्थर ऊपर स्लाइड करेगा। होता क्या है ना, देखो मान लो मैंने बहुत कम फोर्स लगाया तो यहाँ फ्रिक्शन ऊपर लग रहा था, जैसे जैसे आप फोर्स बढ़ाओगे ना ऊपर का फ्रिक्शन घटता जाएगा। जैसे जैसे आप फोर्स बढ़ाओगे, दस से बढ़ाया बीस किया, तो फिर फ्रिक्शन की कितनी जरूरत पड़ेगी, सिर्फ दस। जैसे ही आप इस एफ को कर दोगे थर्टी, तो फ्रिक्शन की वैल्यू हो जाएगी जीरो। ऐसा चलता है फ्रिक्शन, इसकी वैल्यू घटती जाती है, घटती जाती है, जीरो हो जाती है, फिर उल्टी डायरेक्शन में लगने लग जाता है। इस तरह से रेंज हमेशा पता चलती है। समझ आ रही बात? Answer will be any one. Option में पता है क्या दिखेगा आपको, बीस न्यूटन, तीस न्यूटन, चालीस न्यूटन। आप सोचोगे भाई हमारा तो आंसर एक केस में टेन आया, एक केस में फिफ्टी आया, हम कौन सा टिक करें? तीनों आंसर सही हैं। इस रेंज के बीच का कोई भी ऑप्शन जो उनने दिया होगा, मल्टीपल करेक्ट ऑप्शन में आ सकता है ये क्वेश्चन। उनने ऑप्शन दिया ट्वेल्व, फिफ्टीन, सेवनटीन और ट्वेंटी थ्री, चारों आंसर सही हैं, क्योंकि दस से लेके पचास के बीच में आप कुछ भी फोर्स लगाओ पत्थर रेस्ट पर ही रहने वाला है। तो ऐसे केसेस में आपको क्वेश्चन से हिंट मिलना चाहिए था ना। मैंने वैल्यू ऑफ एफ पूछा है, मैंने ना आपसे पूछा कि मैक्सिमम वैल्यू ऑफ एफ, ना मैंने आपसे पूछा मिनिमम वैल्यू ऑफ एफ। अगर मैंने पूछा होता मिनिमम वैल्यू ऑफ एफ तो आंसर होता टेन, अगर मैंने पूछा होता मैक्सिमम वैल्यू ऑफ एफ तो आंसर होता फिफ्टी, पर मैंने पूछा है वैल्यू ऑफ एफ, तो इनफाइनाइट वैल्यूज आएंगी आंसर में, टेन से लेके फिफ्टी के बीच के सभी आंसर सही होंगे।
अरे बात समझ आई क्या? अच्छा क्वेश्चन है, यही क्वेश्चन है फ्रिक्शन का जो स्टैब्लिश कर देगा कि आपको चैप्टर समझ आएगा कि नहीं आएगा। आपको ये फील करना होगा। एक पत्थर को इंक्लाइन प्लेन पे इमेजिन करो, आपने उंगली से उसे रोक रखा है, धीमे धीमे फोर्स घटाते जाओ, रेस्ट पे ही रहता है, लेकिन उसकी संभावना नीचे आने की बढ़ती रहती है। धीरे धीरे फोर्स बढ़ाओ, ऊपर जाने की संभावना बढ़ती रहती है। बात समझ आई क्या? अरे क्लियर है? चलो तो आज यहीं पे एंड करेंगे, और ज्यादा परेशान नहीं करेंगे, ठीक है। इसे ध्यान से देखना, फ्रिक्शन पे मेनली हम अगली क्लास में करेंगे ऐसे ढेर सारे क्वेश्चन, ठीक है। एक बार जरूर पढ़ के आना, और जिन लोगों को डाउट हो वो वीडियो देख के आना, ठीक है। एंड कर दें।